चलिए तो गणित में आज हम लोगों कुछ महत्यपून तथ्यों को पढ़ना है जो आपके लिए परिच्छा अपयोगी हो यहाद परिच्छा में प्रशनाते हो लिखेगा आज गणित में क्योंकि आज का जो पर्षेंटेज का शवाल है पीछे आप लोगों जो पढ़ते आ रही है बृद्दी कमी प्राप्त हो रही है लागातार कमा बृद्धी कमी हो दो इसल Красणी पर शरुए स्कूर कर सकते हैं तो आप हुं क्लास की शुरुआत करते हैं आप लोग ने वीडियोगों सेर नहीं करो अगरि लाइक कर दिजेगा अगर का प्रश्ण में ही जन संख्या पे आधारित माथत्यपुन प्रश्ण उत्तर होगी चढ़ास पर होगी जन संख्या यह जनसंख्या के प्रश्ण ऐसा है जिसे हम जिसे आप लोग इसके पहले एक सूत्र का प्रियव कर दे थे चक्रमिद्धी व्याज का लेकिन आज से ऐसा कुछ नहीं करना है तुछ लिखेगा एक नगर की जनसंख्या एक नगर की जनसंख्या आठ हजार थी प्रति वर्श की दर से बढ़ने के बाद तीन वर्श की तीन वर्श बाद तीन वर्श बाद नगर की जनसंख्या क्या होगी प्रशन को ध्यां की जनसंख्या थी वह आठ हजार थी तो प्रति वर्श प्रित्षत की वृद्ध्य होने के बाद तीन वर्श के बाद नगर की जनसंख्या क्या होगी जल्दी से हल करिए हल करके, कमेंड करके, आप में जबाब दीजेगा, जो भी शाती लाइब हैं, चाहे हो, फिश्बुक पे लाइब हो, चाहे हो, यूटूब पे लाइब हो, सभी लोग इस प्रशने का जबाब देंगे, और साधी साथ, शेयर कर देंगे, ताकि जो साती भी तेक हमारे साथ नह नहीं बता दिया था, कि प्रस्ट लगाना बहुत बड़ी बात नहीं है, उसके तथ्यों को समझना, ये सबसे बड़ी बात है, इक कैसे इस प्रशन को हल किया जाए, एक कम समय में, आप प्रशन को लगा ले, बीना किसी नियम, बीना किसी फॉर्मूले का, और आज आप करे हैंगे, भी ऐसा नहीं है, कि हम अपने इसे कह दिये, रहे सर, ये तो कह दिये, लगेगा कि नहीं लगेगा, देखिए इस फॉर्मूले को जो लगाया जाता है, जिसका जो बेशिक कॉंसेट है, जो आप लोग यूज करते थे, वो ये यूज करते थे, ए बराबर, पी, वन प्लैस, आर अपान, हंड्रेट, हंड्रेट पावर, ये चक्रविद्धी का सवाल हुआ करता था, आप इस चक्रविद्धी के सवाल के माध्यम से हल करते थे, लेकिन मैंने आपसे पहले वादा किया है, आज जो जिस करम की वीडियो देख रहे हैं, आज भी हम किसी फार्मुले का यूज नहीं करेंगे, और इसी करम में आगे भी आपको हल कराते हुए बढ़ेंगे, ठीक है, एक मिनट रुकेगा, एक सिकंड हम आपका समय नहीं लेंगे, कि वीडियो को हम सेयर कर लें, ठीक है, ताकि जो लोग अभी हम से जुड़े हैं, उन तक हम वीडियो को यह पहुचा सेगे, एक तीन से चाली सेकर हम आपका लेंगे, जादा नहीं लेंगे, जादा हम आपका समय नहीं लेना चाहेंगे, अब देखें, अब कह रहा है कि एक नगर की जनसंख्या, आठ जाग थी, किलियर, कह रहा है, प्रती वर्स, पांच प्रिस्यत की जनसंख्या में ब्रिद्धी होती है, तीन वर्स के बाद, नगर की जनसंख्या क्या होगी, तो तीन वर्स बाद क्या होगी, पहले वर जो जनसंख्या पड़ेगी, तो क्या होगी, एक सो, पांच बट सव फिर गुडे एक सव पांच बेटा सव जो नियम हम लोग अभी तक पढ़ते आ रहे थे उसी नियम से इस पश्ट को हल करेंगे बीना किसी सूत्र बीना किसी फार्मूला मतलब यहां पर हम लोग को ना कोई सूत्र यूज करना ना कोई फार्मूला यूज करना है आए यह यह दो लट्डू, यह दो लट्डू से, यह लट्डू, इस लट्डू से कर गया किलिए आप ध्यान से दिखते हैं अब अगर आप काटेंगे तो यह 100 बचा है तो आप 5 से काटेंगे तो यह 21 हो जाएगा और ये 5 से काटेंगे तो 5 दोना 10, 2 से काटेंगे 8 को तो 4 हो जाएगा, फिर देखिए यहाँ पर 5 से काटेंगे 21, 5 से काटेंगे 20, 5 से काटेंगे 21 और 5 से काटेंगे तो यह जाए कितना, 5 से 4, 4 से काटेंगे 4 खत्म, उपर क्या बचेगा, 21 गुड़े, 21 गुड़े, 21 आधार थे उसी बेसिक कॉंसेट के आधार पर इस प्रकार के प्रशन को हल करेंगे मैंने आपसे पहले ही वादा किया था कि हम आपको किसी प्रकार का कोई नियम नहीं पढ़ाएंगे बिना किसी नियम बिना किसी फर्मुले के हम इस प्रशन को हल करेंगे के लिए प्रशन को अध्यान से सुनिएगा हमने पष्णि क्या कहा था प्रश्नि कहा था कि एक नगर की जनसंखेज ऑठजार है पांच प्रिक्सत प्रतिवर्सकी दर्से वृत्थी होने के बाद तीन मट Sun के बाद टीन कि जनसंख्या क्या होगी मैं इसे दुबारा बता देता हूँ, तिवारा बताऊंगा, तब तक बताऊंगा, जब तक आपके concept के लिए न हो जाए, विकि आप selection के लिए पढ़ रहे हैं, time pass करने के लिए आप नहीं पढ़ रहे हैं, और परिच्छा में score करने के लिए basic concept समझना सबसे जादूरी होता है, एक नगर की गंजं फिर गुड़े, एक सव पांच बटे सव, फिर होगी, एक सव पांच बटे सव, किलियर? अब इसी को काट कर छोटा कर देंगे, तो आपका उत्तर सीधा जाएगा, 9261, अगर इसी प्रस्ट में, मैं ध्यांज सुनिएगा, copy column लेकर बैठे हैं न, इसी प्रस्ट में अगर थोला सा बदलाओ कर देता, तब क्या होता, धांज प्रस्ट को लिखेगा, यही प्रस्ट का उत्तर यही है, एक नगर की जनसंख्या 8000 थी, पांच प्रत्य वर्ष की दर से ब्रिद्धी होने के बाद, तीन वर्ष के बाद, नगर की जनसंख्या में, कितने लोगों की, या कितने व्यक्तियों की भृध्धी होगी तो सीधी सी वात है जल संक्या 8000 स्थी 9261 हो गई तो कितने बढ़े 1261 लोग बढ़े कितने बढ़े 1261 लोग बढ़े इस प्रकार आप दिये गया प्रश्ण को आसानी से कर लेते आसानी से आप समझ लेते यहां तक किसी कोई दिक कर कोई समझ्या हो ता बहिच्यक बेधड़क कमेंड करके आप हमसे पूसकते हैं हम आपके सवाल का पूरा पूरा जबाब देऊंगे अगला पश लिखेगा एक नगर की जनसंख्या में प्रति वर्स दस पर्शन की ब्रिद्धि होती है तीन वर्स बात उस नगर की जनसंख्या उस नगर की जनसंख्या तेरा हजार तीन सो दस हो जाती है तो उस नगर की जनसंख्या क्या थी जो भी शाती लाइब है वो इस वीडियो को अपने शातियों को शेयर कर देंगे अगर उन्हों साथी फेस्बुक पे देक रहे हैं जो साती से यूटूब पे देख रहे हैं यूटूब पे सेयर कर देंगे कि एक नगर की जर्शंख्या में दस प्रतिशन प्रतिवर्श की दर्शे बृद्धि होने के बाद तीन वर्सो बाद नगर की जर्शंख्या उस नगर के जर्शंख्या प्रार में नहीं दी गई थी तो उस नगर की जर्शंख्या यक्स मानेंगे पहले क्या मानेंगे यक्स मानेंगे फिर यक्स मानने के बाद पहले वर्स दस परसन बढ़ी 110 बटासो दूसरे वर्स 110 बटासो तीसरे वर्स 110 बटासो ठीक है अब बताईए अब इसको जब हल करना होगा तो कई कीसी हल होगा बताएए बहुत हीरा तरीक यहां अंस का अंस को हर सिकार देंगे यहां पर एक लाट बटासो इसका लटासो इसका लटासो इसके लटासो सके अब ही 11 से कटेंगे तो क्या रह गाए उकઌश lifetimeal फिर यह 11総 से काटेंगे 11, 110, फिर 10 काटेंगे 11, 10, 10, अब ये बते में है, 100, ये, तो य्कि बराबर, ये जाएंगे, गुड़े, ये 10 गुड़े, 100, तो एक के बाद कितना 0, 1234, जिरो, 1234, तो दिया गया पृष्ण का उत्तर क्या होगे अबका, 10,000, तो जो नगर की जलसेंगया थी वह कितनी थी? 10,000 थी. कितनी थी नगर जलसेंगया? 10,000 थी. clear हुआ? clear हुआ? किसी कोई दिवक्त, कोई शमस्या? किसी कोई दिवक्त, किसी कोई शमस्या? हो तो comment करके पूछिए, अभी इसका अस्तर बढ़ाएंगे ऐसा नहीं है कि आपको ऐसे से पढ़ रहा है से पढ़ते चलेंगे इसमें भी अस्तर बढ़ेगा बीच का परसेंटेज गयाप कर सकते हैं इसकी वैलू गयाप कर सकते हैं इसकी वैलू गयाप कर सकते हैं लगातार वैलू में परिवर्तन कर सकते हैं उसको ही बतादिए आको कुछ योग लोग आते हैं सर सुधर आला बताइजे रहरागा भी जाने हम देखिए जूधर प्रयोग करते हैं तरह वह ए बराबर पी5 प्लैस आर अरा पंधार स्धुम कि सिस्पे लगाते तो इस किसे पहले लीखतें एक यह दिया है घर हजा थीh तो दस बटा सो घाते यान तो हो जाएगा 13310 कड़ गया 1320 कड़ गया 11 बटे एक तीस बटे एक हजार फिर इसी को काटते तब जाकि आपका उस्तर प्राप्त होता अभी तीन चाट प्रक्रिया और नीचे जाएगा लेकिन हम लोगों ने एक ड़म एक बेसिक ट्रक्यूच किया अगर आप सभी को जितने लोग लाइप देख रहे हैं अगर आपको समझ मे में आ आगया ´तो twoHHH dependent करे के नहीं सवाज मया दनक्या ऱुक्त करें प्रक्यास कब अब हम इसी सवार्ड का शगता जा रहा हैए तक यहीं समझना नहीं आपको समझना था भईये था आपको यह समझना है यहीं फ़र्मूला पढ़ाते हैं अल्टक यहीं तरीकाई पड़ातन अब आपको सरक्षान नेने इकुमत है बताइए कि दुखा लिए इसकी इसके इन्सट क्लिक कर लिए क्लिक हो गया चलिए अब आगे बढ़ते हैं कि अब लिखेगा एक नगर की जैसें क्या एक नगर की जैसें क्या बीस हजार थी एक नगर की जैसें क्या बीस हजार थी पहले वर्स पहले वर्स बीस परसें की ब्रिद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् इस प्रकार तीन वर्सों के बाद नगर की जन संख्या क्या होगी इस प्रकार तीन वर्सों के बाद नगर की जन संख्या क्या होगी इस प्रकार तीन वर्सों के बाद नगर की जन संख्या क्या होगी जल्दी से फटा-फट कमेंट करके बताएगा एक नगर की जन संख्या पह इस प्रकार नगर की जनसंख्या में कुल कितने परसेंट कितनी हुई कमेंट करें जल्दी जवाब देगा जल्दी से फटाफट बताएगा इस इतने लोग लाई पर फटाफट कमेंट करें पर कमेंट जवाब दें सबीड़ोग जितने लोग भी लाईब हैं सभी फटाफट कमेंट करें और कमेंट करें करें जितने लोग भी लाइब देख रहे हैं कि चांब फेस्पूप जाब यूटूब पे हो तो पहले वर्ष कितने बचन के बृद्ध्ध विए तो कितना लिखेंगे एक सव बीस बता सव गुडे फिर अगले साल दस पर्श ही कमी हुई कितने यह । तो कितनी हो गई नब्बे बता सव फिर गुडे नब्बे बता सव अब कह रहा है तीन वर्ष के बाद नगर के जन्षंख्या क्या होगी तो जल्दी कमेंट करें करें बते हिये रहती ह। oh my door एक मिणट रुकेगा ऐगाल नागल क़ड़ी एक मिणट रुकेगा एक मिणट रुकेगा- लाइट कड़ी तो किज़ए तेन वरस बाद नगर जेन Sankya क्या होगी तो जीडिए तो इतना आसान तरीके est हमने बाए कि नगर के बीश जय थि पहले वक्रण की कमी वी ब्लिद्य और गृप in would face गृआ कि अब कर दो लुए कि तो बाहने के इसी प्रकार कल भी हम लो जो इसके बात कभी जो लाग चलेंगे वह इदम इसी प्याधार प्लिए आयगे प्याधार कोई विक्तिकेशे कमाता है खर्च पर खर्च करता है परसेंडेज परसेंडेज करता है तब उसकी वैलू कैसे निकलते हैं यह बहुत सवाल है जो आपके अच्छा में कई बार पुछे लाते हैं अगर एक बार आप उसकी कॉंसर्प को क्लियर कर लेंगे तो भाष्च में कभी दिक्कत नहीं हो दी बाकि आपके इच्छा बस एक दू मिनट कुछ सेकंड़ लगेगा बोट स्टार्ट होने में तब तक इस वीडियो को सेर करिएग छाएगन खैसें जाआ हैं हमने देखा कि एक नंगर की जनसंख्या कितनी थी बीस अजार थी दीज़ार नंगर की जन संख्या थी पहले बड़्स कितना है एक सो बीच बटा सो हुगा फिर गुडे नब्बे बटा सव फिर नब्बे बटा सव यहीं से एक प्रश्ण भी और बनेगा आपका उभी बताऊंगा कैसे देखें यह दो जीरो दो जीरो से दो जीरो दो जीरो से इसका लड़ो इससे इसका लड़ो इससे बारह दुनी 24 भुडे नौ , यह वजा वन्हान धुडे 66 आए नो धुना 8वे च जरा ना ? अक्सवाट बता था दो बचाता नो सोन तुन थारा ती हो जायेगा 0 18 1 अठारा थे 144 141 18 18 19 19 9,440 3 अब आया है वह होगी 9,440 ऐसे बाद आपलोग मिला के देख एगा 10,440 क्यरे वो जो लाइद देख रहे हैं जितने लोग लाइब देख रहे हैं, आगे लिखेगा, अब देखिए, इसी प्रस्ट में थोड़ा सा परिवर्तन कर देता, तब क्या होता, प्रस्ट को दुबारा लिखेगा, एक नगर की जनसंख्या 20,000 थी, एक नगर की जनसंख्या 20,000 थी, एक नगर की जनसंख्या 20,000 थ पुना तीसरे वर्स 10 परषनिक गिना, इस प्रकार जनसंख्या में कुल कितने प्रतिसत का प्रभाव पड़ा, इसे हल करने का दो तरीका, पहला तरीका क्या है, आय उसको बता देते हैं, फिर दूसरा तरीका क्या है, वो बताते हैं, एक तरीका तो आपको सिंपल यह मिल दे συंदेगा कि इस तरह अपने लगा लिया तो पहले ज्यसहर कितनी थी 20,000 माइनेस 1990,440 मासका जैसे क्या बशिद्धु कमी कम कमी हुए है कितो यह कमी हो हुई है तो शहसो साथ वटेः कि 460 बटे 20,000 पर्सेंटेज के लिए गोडेशो तो यह दो जीरो इस दो जीरो से यह दो जीरो इस से दो तहां में 20 और यह काटेंगे तो 2 से 33 त्यों हो जाएगा 33 बटा 10 तो बराबर प्लस तीन दस मलाव 3 पर्सेंट की ब्रेश यह तरीका लेकिन एक सरल तरीका भी है इस तरीका को निकालने के लिए क्या करते एक बारे में यह निकालना पड़ता फिर लगाते लेकिन हमने आपको प्रारम में एक बेसिक कॉंसर्ट पढ़ा था एक दम बेशिक कराएक नगर के जैसे संख्या में पहले 20 पर्सेंट के प्रिद्दी हुई फिर 10 परसेंट कमी माना नगरी जग्या सो थी पहले बर्स कितना बड़ा बीस तो हो गया 120 बटा सो दूसरी बार नब्वे बटा सो फिर नब्वे बटा सो इसे को हल करना है आइए हल करते हैं हमने क्या देखा 100-100 से क्लियर यह लड़ो इससे यह लड़ो इससे यह लड़ो इससे एक बचा है 129 या 108 तो 108 गुड़े 9 बटे 10 यह होगा न 129 या 108 फिर 9 बटे 72 91 का 9 ठीक है तो क्या हो जाएगा बटे 10 तो आइए देखे क्या हो जाएगा यह 9 बटे 72 फिर 9 एक का 9 अच्छे यह कुछ गलती हो गए दिग्या एक मिनट एक ध्यान दिजएगा इसके पहले वाले में इसमें कमी होगी कम इसलिए होगी ने वेकि यहां पर कम होगी यहां पर कमी होगी द्यान दीजएगा यहां पर कमी होगी और हमने घटाय गलत था यहां पर साथ घटाना गलत हो गया था मैं रचा रहा है उखना मैं थोड़ा सी गलत हो गया है enable fantastic beta 20 यहां पर 38 यहां पर 28 यहां पर 28 अनि 20 तब कम पूं यहां पर 2 08 यहां यहां अब आगे देखेंगे, यहां पर क्या करेंगे, यह हो जाएगा इसका उत्तर संतान वे दसमलो 2 बराबर माइनस दो दसमलो 8 परसेंट थीख है, दो दसमलो 8 परसेंट तो यह वह वह एक दम बेसिक कॉंसेट हैं अब बताईए, यह सार लगा इसके पहले वाला सार लगा, बताईए अब लोग यह सार लगा थी वह सार लगा बताईए में पताईए बाते हैं कि बमुझाए है ये है ये सई है ना ये भी जांते रही है दोनो जानते रही है ओक है दोनो कि आसा पर इत्रा नपर आया प्राइप पूछा जाता है हाँ अब अगर आप कहें तो थोना चाभास को एक नए त़रीके से बोलूगा सेम प्रस्न को नया तरीखा सा लिखेगा एक नगर की जन्षन क्या लिखेगा एक नगर की जन्षन क्या एक नगर की जन्षन क्या बीस हजार थी बीस हजार थी पहले वर्ष बीस परसंड की पृद्धी की गई दूसरे वर्ष दस परसंड की कमी की गई तीसरे वर्स यक्स पर्सन की कमी की गई तब पस्याद तीन वर्सों के बाद नगर की जनसंख्या 9440 हो गई 9440 हो जाती है 9440 हो जाती है तो बताएं कि तीसरे वर्स कि नगर की जनसंख्या में कितने प्रत्सत की कमी होई थी सभी लोग कमेंड करके जवाब देंगे प्रशन को हल करने के बाद प्रशन को मैं रिपीट करता हूँ एक नगर की जनसंख्या 2400 थी पहले वर्स 20 पर्सन बड़ी दूसरे वर्स 10 पर्सन बड़ी तीसरे वर्स 8 पर्सन की कमी होई इस प्रकाद तीन वर्सों के बाद नगर की जनसंख्या 9440 हो जाती है तो तीसरे वर्स कितने पर्सन की कमी होई कमेंड करके बताएं सभी लोग जो भी लाइब देख रहे हैं सबी लोग कमेंट करके जवाग दें और आपको बहता लगे शेयर जरूर कर दिये आई ये देखते हैं वाइस प्रस्ट को हल करने के लिए देखा जाए क्या तरीका यूज किया जाएगा कह रहा है कि जो नगर की जन संख्या थी वो बश जाएथी फ़या बेज़ जा तोमें भी पता है उसके बाद पहले वर्स बीस परसंड बढ़ी तो 120 वե՟ा 100 के लिए दूसरे वर्स दास परसंड कमी हुई नबबे वेटा 100 अब तीसरे वर्स समस्या बढ़ गई तीसरे बर्स कहा रहा है कि एक्स पर्षंट की कमी होई तो क्या करेंगे 100 माइनस एक्स बटे 100 बड़ाबर अब नगर दंगा कितने हो जाती है 19,440 तो 19,440 नगर जाती हो गई 19,440 ठीक है तो अब इसी को हल करता है यह हल कर लेंगे यह इसकी जुमेलो निकलेगी अब आईए 20,20 से 20,20 से यह 0 इस से यह 0 इस से बस अब गुड़ा करना है तो आईए देखिए 12,90 एक्सो वाट बच कड़ गया ना 20,20 से 20,20 से 20,20,20,20,60 खटम तो उपर हो गया 12,90 एक्सो वाट एक्सो वाट दुना 216 तो आपका क्या बचेएगा 216 गुड़े 100 माइनस याक्स बराबर 19,440 यह गुड़े में है यह गुड़े में था तो हम काट सकते थे अंस अंस से हर हां से अगर हम चाते ऊपर ही काट लेते कैसे काटते अगे देखिए 12 से काटते तो बार एक का बार है बसता कितना साथ त्यावे बचेगा 24 12,20,72 72 बचा दो 12,20,04,0 16,20 9 से काटेंगे तो क्या हो जाएगा 9 से 9,1,9 9,8,72 0 2 से काटे तो आपको मिलता क्या यहां फे बसता आपको अगर इस मेठर्स लगाते तब यूदकि यह तो उसके आगी प्रक्रिया थी यहां से भी लगा सकते है लेकिन हम ऐसे अंस कौन से हर से हर को काट सकते थे यह ट्रिक हो जाएगा पूरा पूरा ट्रिक आपको यही ग्यात करना था तो कितने परसे नहीं कमी हुई दस परसेंड की कमी हुई अब अब किसी को दिक्कत अब किसी कोई समस्या हो तो आप कमेंट करके पूस सकते हैं उसके बाद हम लोग दिएगे प्रशन का एक नया तरीका एक नया प्रशन पढ़ेंगे जो अभी तक आप लोगों ने नहीं पढ़ा होगा नहीं देखा हो अब जो हम लोग गणित का प्रशन पढ़ने जा रहे अब जो हम लोग गणित पढ़ने जा रहे एक दम नए तरीके गा अब उमीद करता हूँ और मैं आपसे चैलेंज देता हूँ कि कौन सबसे पहले प्रस्ट को उत्तर लगा कि देता है देखते हैं सबसे पहले क्योंकि जिसने सबसे पहले लगा कि दे दिया इसका मतलब उसको यह concept समझ में आदेगा क्या सभी लोग पैयार हैं जितने लोग लाइब हैं जितने लोग लाइब हैं क्या सभी लोग तयार हैं लेखिए तेलिग्राम में अप्यस्ट रहरें कि सच करिए । चिरीज़ज वीना space WIL4 367 ऑर करके और लाइन क्लास और नोट से सम्मंदित जानकारी ले सकते हैं ठीक है चलिए अब हम प्रशनेव बोल रहे हैं और उमेद करता हूँ कि आप में से कोई ने कोई जरूर सवाल लगा लेगा लिखेगा लिखेगा एक नगर की जन्शंख्या यह बेसिक कोंसेप्स लगाए हैं हमने कोई नियमी नहीं पढ़ाया हम मारी जो आज की सिरीट चल लई है मैंने एक भी नियम नहीं पढ़ाया है कोई भी जितने भी लड़के लिए रेगुलर क्लास कर रहे होंगे कोई भी कमेंट करके पूश सकता है बता दे क्या मैने कसी दिन सोत्रेश फार्मुला पढ़ाया है अभी तक एक एक वीडियो मेरी 40-40 मिनट की 50-50 मिनट की होई है के घंटेψंai क्लास होई है क्या मैने अभी तक कोई फार्मुला कि पढ़ाया है रखता ये याद करने के उम्चार नहीं है उसके बाद आप एक बार मेरी गनित पढ़िएगा, किसी भी किताब से हल करिएगा, कोई किताब, मैं किसी किताब का नाम ने रहे न चाहूंगा, किसी किताब से हल करिएगा, आप कहेंगे वास्तों गर जितना असान है, लेकिन उसके लिए भरुशा का एक वीडियो देखनी भादते हुए नहीं, कुछ लोग आएंगे, देखेंगे, चल देखेंगे, आएंगे, देखेंगे, चल देखेंगे, चल देखेंगे, तो ऐसे लोग सफल कितने लोग होते हैं आपके आसपास, कितने लोग नोगरी करते हैं सो लोगों में, पांच लोग, तो पांचे लोग रुकते हैं, बाकिसा बात्तें देखेंगे, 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 चल जाएगे, ठीक है, चलिए, क्वेश्चन रिखेंगा, एक नगर की जनसंख्या, पच्छास हजार थी, पच्छास हजार थी, पांच प्रत्षत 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 प्रति वर्ष की दर्ष से ब्रिद्धि होने के पचात बृद्धी होने के पच्चात दो सही चार बटे पांच दो सही चार बटे पांच वर्षोक बात नगर की जनसंख्या क्या होगी सबसे पहले देखते हैं कौन जवाब देगा जो जवाब दे लेगा उसे मैं ये मान लूँगा कि वो e-learning दुर्गेश्ट की सारी वीडियो लेक्चर को अभी तक समझ गया जिसने भी जवाब दे दिया एक नगर की जनसंख्या पचास अजार थी पांच प्रश्यत प्रतिवर्ष की दर्श से बृद्धी होने के बाद पांच सई चार बटे दो सई चार बटे पांच उस बाद नगर की जनसंख्या क्या होगी यह अगर आपने लगा लिया यह आज का आखरी शवाल होगा उसके बाद आज की जो टॉपिक है वह पूरी तरह से खतम हो जाएगी जनसंख्या पे आधारित परसेंटेश के शवाल बस सारी लॉजिक सारे कॉंसेट के लिए रोचुके हैं उसके बाद एक छोड़ा सा इसमें तरीका आपको बताऊंगा यह परिच्छा के जो प्रशन आएगा तो उसमें भासा जो रहेगी भासा को डिकोड कैसे करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा गड़ित को बिना किताब से पढ़ाना एक बहुत बड़ी चुनोती होती है लेकिन वास्तुकता बहुत यह असान होता है प्रशन को पूरा जब आपके दिमाग में पूरा माइन कॉंसेट रहेगा तो परिच्छा का प्रशन का इसा भी आप कर लेंगे आपको विश्वास नहीं होगा यह सारी गड़ित मैं बीना किताब कुड़ा तो आज से नहीं वह भी देखेंगे की सही पढ़ा रहे हैं नहीं पढ़ा रहे हैं अगर बहतर पढ़ा तुम यह काम का होगा और गडित को मैं गरेंटी के साथ पॉझा की ऐसा गड़ित आपको किसी चैनल पर नहीं अभी एक चैप्टर है अभी और देखेगा उत्तर नहीं बता आप लोगों ने उत्तर बताई है कोई माई का लाल दिये के प्रिश्ण का उत्तर जल्दी से बताए एक नगर की जल संग्या पचाज यार थी और भी बेसिक कॉंसेट्ट से और दस प्रिश्ण प्रतिवर्श की दर्श से ब्रिद्धी होने के बार दो साइट चार बिटे पांच वर सोबाद नगर के जल संग्या क्या होगी जल्दी से बताए ये भी बताए कोई हाँ या ना या कजिन कमेंटों करना सिफ़ा अपलो शेयर मत क्या गरो लाइक मत क्या गरो जवाब तो दिया गरी अपलो चलिए उत्तर आगे और कोई और कोई जवाब दे जदी से दो उत्तर आगे और कोई चलिए हम हल करते हैं आई हम हल करते हैं चलिए हल करते हैं सवाल को हम ही हल करते हैं क्या रहा है कि एक नगर की जो जनसंख्या है वो पचास हजार है दस प्रत्सत की धर से जनसंख्या ब्रिद्धी हो रही है किसके धर से दस प्रत्सत की धर से जनसंख्या ब्रिद्धी हो रही है लेकिन जो वर्स है वो कितना है अई देखते हैं जो वर्स दिया है, वो वर्स ऐसे दिया है, दो सही चार बटे पांच वर्स, इसको हम लिख सकते हैं, दो प्लस चार बटे पांच, माने ये दो पूरा है और ये चार बटे पांच, तो दो बार हम लिखते हैं, एक सव, पांच परसें मृद्धी बोला था न, हाँ, एक सव, प पांच बटे सब, अब इनकी कहानी खतम, अब इनकी कहानी खतम, अब आया चार बटे पांच, तो चार बटे पांच हो कैसे हल करेंगे, एकदम ध्यान से समझेगा, आप भी क्या याद करेंगे, चार बटे पांच है, तो जो बचा हुआ होगा, उसे दर से गुड़ा करेंगे किस से गुड़ा करेंगे दर से दर क्या इसमें 5% गुड़े 5 हमेशा जो भी भिन बचेगा उसे दर से गुड़ा करेंगे तो ये 5-5 से किलियर क्या बचेगा 4 तो मतलब अब कितनी की बृद्धी होगी 104 बटे 100 इसी को आपको हल करना है जिस ब्रक्ति में हल कर लिया इस गनित का ये सबसे कठिन और कणा सवालों में शेक था मेरी बास समझ गया आप लोग क्या रहा है कि एक नगर की जल संग्या 5000 थी पांच प्रिशत अच्छे पांच जान में लिख दिया है छोटी छोटी घलतिया हो जाती है एक नगर की जल संग्या 50,000 थी पहले वर्स मादब पांच परसंग प्रतिवर्स की दर से ब्रिद्धी होने पर दो सही चार बटे पांच वर्स बाद नगर की जल संग्या क्या होगी पहले आप लोग जितने लोग लाइब हैं वो पहले comment कर ईक अतना बता दे क्या आपको यह topic समझ में आई क्या जितने लोग लाइब हमें दीख रहे हैं क्या उन सभी को इस समझ मा गया concept जो मैंने कैसे किया पहले क्या किया जो 2 वर्स था उसको 2 बार तो लिख दिया है पूरा पूरा था जो बटे वाला concept था, जो बटे का, उसको दर से गुड़ा करेंगे हमेशा, दर चाय इतना होता, तो दर से गुड़ा करेंगे, तो आपको प्राप्त होगा, चार, चार परसन बढ़ेगा, देख तो चार बटा 100, आईए, अब इसमें चाकू लगाते हैं, चाकू कैसे लगेग पांच से काटेंगे तो 21, अब पांच से काटेंगे तो 4, चार से काटेंगे तो यह कितना हो जाएगा, 26, उपर क्या बचेगा, पांच गुड़े, 21 गुड़े, 21, 21 गुड़े, 26, क्या बचेगा, पांच गुड़े, 21 गुड़े, 21, गुड़े, 26, कितना है जरा कमेंट करेंगे बता ही है तो, कमेंट करेंगे कितना हैगा, जरा कमेंट करेंगे बता ही अपलो, सभी लोग कमेंट करेंगे जवाबते हैं, सभी लोग कमेंट करेंगे जवाबते हैं, सभी लो गुड़े इक्टेश गुड़े चबिस तो इसका जो अंसर होगा वह जागा तो दो सही चार बटे पांच वर सो बाद नगर की जल संक्या क्या हो जाएगी 57330 तो बताइए किसका यह सही था किसका यह सही था सभी लोग कमेंट करके बताएं किते लोग का यह कॉंसर्ट सही था अगर आपको समझ गया तो बहुत बहुत धन्यवार नहीं आया हो तभी कमेंट करके पूछ लिजेगा हम आपके प्रशनों का जवाब देंगे अच्छा इसी प्रशन को चगविदी पांच रिखेगा अचास हजार उपए की धन्राशी पर पचास हजार उपए की धन्राशी पर पांच प्रशन प्रतिवर्स चगविद्धी ब्याज की दर्व से दो सही चार बटे पांच वर्सों बाद पांच बाद मिस्द्धन क्या होगा और चगविद्धी ब्याज क्या होगा से में उत्तर आएगा कुछ करना ही नहीं है अपके इस सच्ग विद्धी ब्याज का सूत्र पढ़े है यह बेसिक कॉंसेप्ट है कुछ प्रेंगे सरम् चकविद्भी ब्याज का सूत्र पढ़े की सारजी से क्या से क्या सूत्र नहीं है यही बेसिक कॉंसेप्ट है यही उपत्तरा आएगा मिस्दन आएगा शाट हागा कितना जिटनोग और उसका चक फर प्थीजा मैं बम किदना यह और आ जाएगा आग तो समझ में है आप लोग सी आई कैसे निकालेंगे सेम प्रश्ण था शत्तावन या था था न किया रहा था कि पांच जार उपए के धनासी प्रिश्य अत्वार्सिक चक्युविद्धी व्याज की दर से दो सही चार बते पांच वर सो बार चक्युविद्धी व्याज क्या होगा चक्युविद्धी मिश्धी अपने का सम्ट फर्मूला पड़े थे आप भीना फर्मूला लगा दी जी हां फर्मूला हमारे क्लास में नहीं ठीक है, एक बार सारी वीडियो को इस्टाटिस देखेगा, पूरा, जो लास्ट में जुड़े हैं, और करम सा सभी वीडियो को देखेगा, वरना आपको ये कॉंसेट जो बेसिक है न, वो समझ में नहीं आएगा, अभी बेसिक कॉंसेट कितना चलेगा, आप यकीन नहीं माने कि मैं पूरी मैथमेटिक्स को इतना असान कर दिया है अभी बोर्ट को डल लग रहा था एक सवाल लिखेगा जिसका उत्तर कमेंड में दीजेगा अब बोर्ट पे सवाल हल नहीं हो पाएगा तो लिखेगा सवाल और उतका उत्तर कमेंड में बॉक्स में दीजेगा सेम पैटन लिखेगा सबी लोग कमेंट लिखेगा सवाल एक नगर की जनसंख्या एक लाग थी एक नगर की जनसंख्या एक लाग थी प्रति वर्ष की दर्ष से जनसंख्या में ब्रिद्धी होती है ठीक है जनसंख्या में ब्रिद्धी होती है तो तो साथ सही दो सही दो सही साथ बटे दस वर्ष वाद नगर की जनसंख्या क्या होगी सेम पैटर्न है अगर यह चक्विद्धी व्याज पर बोला होता सवाल तब कैसे बोला होता लिख लिजेगा एक लाग रुपई की धनरासी पर दस प्रिश्यत वार्षिक चक्विद्धी व्याज की दर्षे दो सही साथ बटे दस वर्षों बाद दो सही साथ बटे दस वर्षों के बाद चक्विद्धी में से धन क्या होगा चक्विद्धी व्याज की एक दाम बेसिक प्रष्ण को लगाना है हल करके आप सभी को बताना है किलियर कोई दिक्कत इसी कोई समस्या कोई दिक्कत एक कोई समस्या रही है चली तो आप लोग तो सभी साथी को बहुत बहुत धन्यवाज आची क्लास खतम होगे इसको हल करके किसकी जो एंश्वार है वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें बता दीजेगा और शाथी साथ इस वीडियो को अपने शाथियों को श्वेयर कर दीजेगा और ओनें कोर्स के लिए आप हमा साथ जुड़कर आप एक बड़ी और एक अच्छी त्यारी कर सकते हैं गर आपको लगता है मेरे साथ ताफसरी का बहुत बहुत धन्यवाज ऑन्लेंग क्लास के लिए डिसक्रिप्शन में लिंग नंबर दिया गया महां पे जुड़कर जानकर ऑन्लेंग क्लास समधी सभी जानकरी ले सकते हैं और नहीं क्लास कैसे पढ़नी है कैसे त्यार करना है बहुत बहुत धन्यवाद आपका जय हैंग जय बाद